किशोर तिवारी जी, जब परिस्थिति बदल जाती है तो लोग कहते हैं this is democracy, यही राजनीति होती है। जब भारतीय जनता पार्टी में कोई जाता है तो कहते हैं ये फांसीवाद है। भाई कई सारे लोग तो शिंदे गुट से आपकी पार्टी में भी वापस आए हैं ना, उनका भी हृदय परिवर्तन हो गया पिछले एक साल में।
माफ करना, माफ करना, गद्दारों को हमारे यहाँ प्रवेश नहीं है, किसी भी गद्दार को हमने प्रवेश दिया नहीं। और उद्धव जी ने डिक्लेयर कर दिया है कि हम जनता में ऐसे गद्दार चेहरे लेके जाएंगे नहीं।
हम्म
आपको मैंने बताया हूं कि BJP गुरु प्रसाद जी कबूल करे या ना करे, क्योंकि वो BJP के प्रवक्ता है। महाराष्ट्र में हमने देखा कि पार्टियां तोड़े, परिवार तोड़ा, लेकिन जनता को नागवार गुजरता है, जनता को नागवार गुजरता है। अब Hemant Soren को जेल में भेजा गया, उनकी बेल ऑर्डर कहती है कि वो निर्दोष है। अब टाइम गैप के लिए Champai Soren को रखा गया पांच महीने में, उनकी अपेक्षाएं महत्वाकांक्षा बढ़ गई। हाँ, वो और उन्होंने वो महत्वाकांक्षा अभी दिख रही है। तो मैं कह रहा हूं कि BJP एक तत्व की राजनीति, एक नीति की राजनीति करती थी, लेकिन अब क्या हुआ मुझे मालूम नहीं।
हम्म
जब से मोदी शाह आए हैं, वो तत्व तो सब छोड़ दिया है और पार्टियां तोड़ो और राज करो, यह चल रहा है। लेकिन मैं एक बात बोलूंगा पदमजा जी, ये एक बात बोलूंगा कि गुरु प्रसाद पासवान ने एक बात अच्छी बोली कि परिवारवाद कहीं पे भी अच्छा नहीं लगता। मैं अभी बता रहा हूं, हाँ, बच्चों को बनाओ या फिर घर के चपरासी को बनाओ, ये सब टालना चाहिए। हाँ, जो गुरु पर गुरु प्रसाद पासवान तरीके लोग हैं, इनको भी चांस देना चाहिए। BJP में किसी को चांस देते ही नहीं ना।
किशोर जी, आप आप shivsena यूबीटी में है ना, आप कह रहे हैं कि परिवारवाद <laughs> अच्छा नहीं लगता।
नहीं नहीं, आ, मैं पदमजा जी इसीलिए बोल रहा हूं कि जो कार्यकर्ता होते हैं वो डरने लगे।
नहीं खैर वो देखो।
हाँ, एक बेटा, दो बेटा, एक बहू, दूसरी बहू, हाँ, फिर साले का बेटा, तो ये सब चीजों से क्या होता है कि कार्यकर्ताओं में असंतोष रहता ही है। हाँ, मैं अब आलोक जी,
हम्म कहीं आप में तो असंतोष नहीं है आदित्य जी की वजह से?
अरे मैं, मैं नहीं नहीं, मैं तो आंदोलक आदमी हूँ, किसानों में, आदिवासियों में काम कर रहा हूँ।
आप अपना व्यक्तिगत असंतोष तो नहीं बता रहे हैं?
अरे नहीं, मैं मुझे मालूम है मैं चापलूस नहीं हूं, मैं नहीं बनूंगा, तो मैंने मेरा मन बना लिया है।
हम्म ठीक है।
लेकिन गुरु प्रसाद या BJP वाले परिवारवाद को बोलते हैं तो परिवारवाद यह विषय गंभीर भी स्वरूप ले सकता है, ये बात आप देखना। अब गुरु प्रसाद जी ये बात तुम करो कि गुरुजी का बेटा चुनाव में मुख्यमंत्री होगा, इसीलिए तो वोटिंग हुआ था, और गुरुजी के बेटे को आपने जेल में डाल दिया।
हम्म
तो अभी आप मैं बता रहा हूं कि टालना चाहिए। आपके पास चार एकड़ जमीन के लीज पर आप एक सीएम को जेल में रखते हैं तो ये लोगों को पसंद नहीं आया।
ठीक है,
आपने ये टालना चाहिए।
ठीक है किशोर जी, क्योंकि अब दल बदलने की बात हो रही है, कम से कम चार ऐसे नेता हैं जिनकी बार बार खबरें चल रही हैं मुंबई में कि वो एकनाथ शिंदे को छोड़ करके वापस shivsena में आ सकते हैं।
लेकिन Hemant Soren
मनसे के नेता हैं जिनको आपने लिया है वापस पार्टी के अंदर। आप भी करते हैं ना, राजनीति ऐसे ही होती है कि भाई अगर कोई मजबूत नेता है, उसकी किसी जगह पे मजबूत पकड़ है, आप उसको अपनी पार्टी में लेंगे ही सही।
नहीं नहीं, ये देखो आ, मैं शरद पवार जी या उद्धव जी दोनों ने तो तय किया है कि जो लोग आ, इस प्रकार के आ, फायदे करा के जाते हैं, वहां भी जाके पैसे खाएंगे, इधर भी आके पैसे खाएंगे, तो जनता
हम्म
ओहो, ये ये आपने बहुत बढ़िया कहा है
अपना जनता अपना चॉइस ले लेंगी ना, जनता अपना डिसीजन ले लो।
किशोर जी बहुत फ्रैंक हो जाते हैं डिबेट पे, कई बार ऐसी चीजें बोल जाते हैं।
किशोर जी, एक ये बात सही है, बहुत पैसा, सच बात यह है कि जितना दक्षिण में और महाराष्ट्र में पैसा चलता है वो अद्भुत है। देखिए हमारे आलोक जी भी हंस रहे हैं कि, कि पैसे पे तो पैसे की राजनीति तो सब बहुत बढ़िया हो रही है।
ए अक्कू जी, अक्कू जी, अक्कू जी,
चुनावी मौसम है, वो मान ही रहे हैं कि भाई वहां भी पैसे खाए हैं, यहां भी आके पैसे खाएंगे।
अरे अक्कू जी मैं बात कर रहा हूँ,
हाँ बोलिए बोलिए किशोर जी।
महाराष्ट्र में तब चलता था। ये अडानी ने बंबई, अडानी ने अडानी ने बंबई हत्या ली, तो जब से ये चलने लगा है। वो अडानी वो एक बस्ती है, वो आधी बंबई लेना चाहते हैं। उन्होंने पांच दस हजार खर्चा करके मेरे विधायक को तोड़ा। मेरे मित्र है सब विधायक, बेचारे जिंदगी की कमाई मिल गई ना, तो सत्ता छोड़ के चले गए। अब अब ये टिकटें भी कोई पैसे लेके बांटेगा तो फिर अक्कू जी कैसा होगा?
चलिए,
आप, आप इतना आसान है क्या विधायक को तोड़ना?
ये
बच्चा होता है, मंत्री को तोड़ना बच्चा होता है। वो सब जानबूझ के जाते हैं, जानबूझ के सोच के जाते हैं कि वो BJP में उनको फायदा है, पैसा है, बीएमसी के
पैसा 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 पैसा
पावर है।
चुनाव में पैसा है, पावर का पैसा है, जानबूझ के सब लोग जाते हैं।
पैसा है, पैसा।
कोई भी इसमें दूध का धुला अब तो कम से कम नहीं नजर आता।
अक्कू जी, अक्कू जी, अक्कू जी, एक बात एक बात मैं ऐड करता हूं अक्कू जी, जब तक जनता करप्ट लोक प्रतिनिधियों को चुनते रहेगी, इनको जूते के नोक पे नहीं रखेंगी, तब तक ये गंदगी दूर नहीं होगी।
हम्म
और देश को अभी इवोल्यूशन से नहीं, रिवॉल्यूशन से ही बदलना चाहिए।
नहीं, लेकिन उस, उस उसके नहीं नहीं उसके साथ एक बात और है कि जब तक राजनीतिक दल ऐसे भ्रष्ट लोगों को टिकट नहीं देते रहेंगे, अगर आप टिकट देंगे, चुनाव में उम्मीदवार बनाएंगे, तो चुनना चाहे भाजपा को होगा या shivsena को, तो किस दोनों पार्टी का अगर भ्रष्ट है तो उसमें कोई एक भ्रष्ट चुना ही जाएगा।
हम्म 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 आलोक,
पहले तो राजनीतिक दलों को ये पहल करनी होगी ना।
नहीं नहीं, जब जब तक वो दूसरे पाले में होता है हर कोई भ्रष्ट दिखता है, अपनी तरफ आते ही हर कोई एकदम सफेद हो जाता है। पर आलोक शर्मा जी, आपने बहुत सही बोला कि बार बार चुनाव के लिए आप किसी पार्टी को तोड़ करके इस तरीके की राजनीति नहीं कर सकते। मैं अभी पढ़ रही थी, कुछ एक महीने पहले ही तेलंगाना में केटी रामाराव, जो कि बीआरएस के नेता हैं, वो कह रहे थे कि राहुल गांधी एक तरफ संविधान बचाने की बात करते हैं, दूसरी तरफ संविधान को तार तार करते हैं, उनकी पार्टी को आपने छिन्न भिन्न कर दिया। कुछ ही महीनों में आपने सात विधायक, छह एमएलसी और एक राज्यसभा के सांसद को अपनी पार्टी में ले लिया। अब ये भी क्या संविधान पे हमला है? ये आपका Operation Lotus या ऑपरेशन हाथ है या ये शुद्ध राजनीति है?
देखिए
खाली कर दिया आपने बीआरएस को।
देखिए मुझे लगता है राज्यसभा जिनको जिस दिन जिस समय पर राज्यसभा जिनकी ली गई, राज्यसभा मेंबर को जिनको लिया गया, वो पहले भी congress में थे। उनके congress में आने से Operation Lotus से तुलना करना गलत है। ना तो सरकार के ऊपर कोई खतरा था, ना सरकार किसी तरह से गिर रही थी, ना हमने उनको चार पांच एमएलएज को अपनी पार्टी में शामिल करके किसी की सरकार को तोड़ा है।
हम्म।
आज विपक्ष में थे वो, हमने किसी के ऊपर ईडी सीबीआई के केस किए हों और केस को वापस ले लिया हो, किसी को कहा हो कि ये पांच एमएलए भ्रष्टाचारी हैं, उनके ऊपर एसीबी के छापे पड़वाए हो, फिर अपनी पार्टी में शामिल कर लिया हो, तो ये तो मोदी मॉडल होगा, अमित शाह मॉडल होगा।
बीआरएस के ऊपर आप करप्शन के केसेस कर रहे हैं। जब से, अरे सर, जब से आपकी सरकार आई है तेलंगाना में, आप बीआरएस के नेताओं के ऊपर केस चला रहे हैं और आप उनकी भी जांच करवा रहे हैं।
लेकिन अगर कोई स्वेच्छा से नहीं नहीं मैं
और चलिए, आपने एक आ, केशव राव की बात की जो कि राज्यसभा के सांसद हैं, हाँ वो थे congress में, पर उसके अलावा सात विधायक और छह एमएलसीज भी तो हैं जो बीआरएस से आप लेकर के आए।
नहीं मुझे नहीं लगता। देखिए देखिए
वो सत्यमेव जयते था।
अरे भाई देखिए, बीआरएस तो पूरी congress में थी, बीआरएस बीआरएस के तो मुख्यमंत्री भी congress में थे, हमें धोखा देकर गए थे। फिर तेलंगाना की जनता को धोखा दिया तो तेलंगाना की जनता ने उनको घर बैठा दिया। क्या वो नहीं congress में थे? जिस समय तेलंगाना की मूवमेंट हुई तो हमारे मुख्य लीडर थे वो, और जिस तरह से केटीआर ने पूरा मूवमेंट चलाया था, हमने उनके ऊपर भरोसा किया और उसके बाद उनको लगा कि मैं एमएलए इस तरह से हो गए, छोटी असेंबली है, तो वो भाग लिए।
हम्म।
तो वो तो खुद congress में थे, तो congress से ही मैक्सिमम लोग गए हुए हैं, लेकिन किसी के ऊपर केस चला के और केस वापस ले लियो, ऐसा एक भी एग्जाम्पल नहीं है। आज बात यह है कि किस तरह से आज बात की जा रही है हिमाचल में, आपने देखा अभी एग्जाम्पल लिया था पद्मजा जी के, किस तरह से छह विधायक,
और Champai Soren के ऊपर BJP ने कौन सा केस किया है? Champai Soren तो स्वेच्छा से ही जा रहे हैं ना, जहां जा रहे हैं।
मैं ये नहीं कह रहा केस किया है, आज जिस तरह की बात जिस नहीं देखिए Champai Soren चम
वो तो अपनी मर्जी से jharkhand से निकले, बंगाल गए, बंगाल से दिल्ली आए, उनके ऊपर कौन सा केस किया है?
देखिए तो ये पूरी चाल थी। पहले केस किसके ऊपर और Hemant Soren जो मुख्यमंत्री थे, उनको लगा कि Hemant Soren के जेल जाने के बाद पार्टी टूटेगी, कुछ और दिक्कत होंगी, लेकिन वो पार्टी विधायक सब इकट्ठे रहे। Champai Soren जी को पूरी तरह से आसन दिया गया, लेकिन Champai Soren जी के आसन मिलने के बाद भी BJP का काम नहीं चला, तो BJP ने दूसरा बाईपास रास्ता निकाल लिया। केस किसी के ना किसी के ऊपर तो किया गया। और जहां तक अभी अक्कू जी कह रहे थे कि सब लोग अपनी मर्जी से जाते हैं, अक्कू साहब ईडी सीबीआई मुझे दे दो, जितने जर्नलिस्ट जो भाजपा का चोला पहन के बैठते हैं टीवी चैनल्स पे, कल से एक भी नहीं बैठेगा।
अरे भाई
और भाजपा के तमाम लीडर्स, मैं आपकी नहीं कह रहा, मैं BJP के चोले वालों की बात कर रहा हूं।
आलोक जी, आलोक जी, जर्नलिस्ट के जर्नलिस्ट भी अगर भ्रष्टाचार करेगा तो वो भी ईडी पीडी में जाएगा, लेकिन अगर ऐसा तो जो अगर विधायक चोरी चकारी बाकी काम में हैं तो अगर ईडी आ रही तो स्वागत कीजिए और साफ हो जाइए तो किनारे बैठ जाइए, आगे फिर लड़िए बैठ करके, इसमें क्या दिक्कत है?
अरे सर, अरे साहब मुझे केवल नहीं, मुझे केवल ये बता दीजिए, पाक साफ महोदय है, ये नेशनल हेराल्ड का केस 12 साल से चल रहा, प्रिलिमिनरी इंक्वायरी चल रही है, ये पता 50 साल चलेगा, 100 साल चलेगा ये छोड़िए ना, ये जनता सब समझ गई है, पूरे चेहरे सबके चेहरे बेनकाब हो गए हैं।
ये तो हमारे देश का ही सिस्टम ऐसा है भाई।